Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं बना रही हूँ Mango Malai Kulfi, जो कि बनाना बहुत आसान है। बहुत ही इजी तरीके से आप इसे घर पे बना सकते हैं। बहुत ही थोड़े सी चीज़ लगेंगे इसमें और ये बहुत ही रिच और टेस्टी बन के तैयार होता है। मुझे यकीन है कि आपने ये फ्लेवर जो है मार्केट में नहीं खाई होगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन ले लेंगे, उसमें डाल देंगे आधा लीटर दूध। मैंने यहाँ पे फुल क्रीम दूध लिया है, कोशिश करके आप भी फुल क्रीम दूध ले लीजिएगा। तो दूध को हम उबलने देते हैं। यहाँ पे दूध बहुत ही अच्छे से उबल चुका है। तो अब हमें इसे अच्छे से पकाना है, ध्यान देना है। इसको हमें पकाते पकाते आधा कर लेना है, यानी 50% दूध जो है रिड्यूस कर लेना है। तो यहाँ पे दूध तकरीबन आधा हो चुका है। इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून चीनी। इतना चीनी इसके टेस्ट के लिए इनफ है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं, तकरीबन दो मिनट और पका लेंगे। तो देखिए चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो चुका है, दो मिनट मैंने पका लिया है। फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये रूम टेम्परेचर पे नहीं आ जाता है तब तक हम इसे ठंडा होने देंगे, बिल्कुल भी गुनगुना भी हमें नहीं चाहिए। तो ये बिल्कुल ठंडा हो चुका था, बिल्कुल लच्छेदार ये रबड़ी जो है तैयार हो गया है। तो इसको हम एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम इसी में डाल देंगे आधा कप मिल्क पाउडर। 250 ml का कप है ये, इसमें मैंने आधा कप मिल्क पाउडर लिया है। इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। आप डेयरी वाइटनर भी ले सकते हैं। देखिए ये बिल्कुल कुल्फ़ी की कंसिस्टेंसी की हो गई है, जैसे मार्केट में हमें कुल्फ़ी मिलती है सेम वैसे ही कंसिस्टेंसी की हो गई है। यहाँ पे मैंने कुल्फ़ी का मोल्ड लिया है। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप किसी भी छोटे-छोटे गिलास में जमा सकती हैं इसे, छोटी-छोटी कटोरी में भी डल जमा सकती हैं। और अगर आपके पास पेपर कप है जिसमें हम चाय वगैरह शादियों में पीते हैं या फिर दावतों में पीते हैं, आप उसमें भी इसे सेट कर सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी चीज़ आपके पास नहीं है तो किसी भी डब्बे में आप इसे इकट्ठे जमा सकती हैं। यहाँ पे मैंने छः मोल्ड में इसे डाल लिया है। इतना बस इतना ही हुआ था कुल्फ़ी का बैटर जो है हमारा। तो इसमें हम स्टिक लगा देंगे। आपके पास आइसक्रीम स्टिक हो तो वो लगा दीजिएगा। और इसको हम डीप फ्रीज़र में रखेंगे। मैं ये काम शाम को कर रही हूँ तो मैं इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ दूँगी। ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा।
अब सुबह हो चुका है, बहुत ही अर्ली मॉर्निंग मैं उठ गई थी तो मैंने एक आम को काट करके इसका पल्प निकाल दिया है मिक्सी के जार में। आप किसी भी नाम का आम ले सकते हैं, मतलब आम से हमें आम की ज़रूरत है, बस एक आम की ज़रूरत है। मेरे ख्याल से एक आम भी इसमें यूज़ नहीं होगा, थोड़ा सा बैटर बच ही जाएगा। तो सभी आम के पल्प को हम चम्मच की मदद से निकाल लेते हैं। और यहाँ पे मैंने सुबह सुबह का दूध के ऊपर से मैंने यहाँ पे मलाई निकाला है। दो से तीन टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे। देखिए कितनी मोटी मलाई निकल के आई है हमारी। तो इससे क्या होगा, एक अच्छा सा क्रीमीनेस रिचनेस आएगा आम के पल्प में। तो इसको मैंने डाल दिया है और अब हम डाल देंगे दो टेबल स्पून इसमें चीनी, ताकि इसका मीठापन जो है परफेक्ट बैलेंस के साथ बने। तो दो टेबल स्पून काफ़ी होगा। इसको हम ढक के मिक्स कर लेते हैं अच्छे से, जब तक ये एक क्रीमी कंसिस्टेंसी का ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम कुल्फ़ी को बाहर निकालेंगे। तकरीबन दस घंटे कुल्फ़ी जो है फ्रीज़र में था, तो यहाँ पे मैंने एक गिलास में पानी ले लिया है। इसको बस 10 से 15 सेकंड के लिए इसमें रखेंगे, फिर हाथों से रब कर लेंगे और इसे हम बाहर कर लेंगे। देखिए कुल्फ़ी बाहर आ गया है। अब ये जो मोल्ड है इसको हमें धोना है, क्योंकि इसमें कुल्फ़ी का लेयर है, ये हमें नहीं चाहिए। हम इसे अच्छे से धो लेंगे। सुबह सुबह के वक्त कोई भी नहीं उठा था तो मैं मैं किसी की भी हेल्प नहीं ले पाई हूँ, इसीलिए अपने खुद के हाथों से ही काम कर रही हूँ। इसमें मैंने मोल्ड में एक table spoon ice cream sorry mango का पल्प जो हमने तैयार किया था उसको डाल दिया है और उसके बाद कुल्फ़ी को हम इसी में डाल देंगे। इससे क्या होगा, मैंगो का एक लेयर जो है कुल्फ़ी के ऊपर चढ़ जाएगा और यही बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देता है। तो इसी तरीके से सभी मोल्ड के अंदर हमने डाल दिया है मैंगो का पल्प और उसके बाद हमने कुल्फ़ी को डाल दिया है। इसको हम रख देते हैं फिर से फ्रीज़र में ताकि अच्छे से सेट हो जाए, तकरीबन चार से पाँच घंटे के लिए। तो पाँच घंटे हो चुके हैं और अब मैं फिर से वापस ग्लास में पानी ले लिया है मैंने और इसको हम डिप करके हाथों से थोड़ा सा रब कर लेंगे ताकि ये आसानी से बाहर आ जाए। इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। देखिए जब हमने कुल्फ़ी बनाया था तो उसकी साइज़ जो थी वो छोटी थी और अब हम दोबारा इसे निकाल रहे हैं तो इसका साइज़ जो है बड़ा हो गया, आप देख सकते हैं। बहुत ही रिच फ्लेवर का कुल्फ़ी हमारा बन के तैयार हुआ था। आपने इस फ्लेवर की कुल्फ़ी मार्केट में नहीं खाई होगी, मेरी गारंटी है, तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे मैंने टेस्ट किया है, बहुत ही अमेजिंग स्वाद है इसका, बिल्कुल क्रीमी क्रीमी और रिच फ्लेवर के साथ एकदम अमेजिंग कुल्फ़ी बन के तैयार हुआ था। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आ रही होगी।
आप इसे ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।